सफलता का महल जो है वो कर्म के नींव पर खड़ा होता है। कर्म मतलब मेहनत, कुछ करने के बलबूते पर ही आप जो है वो सक्सेस यानी सफलता तक आप सभी पहुंच सकते हैं। यह नहीं बोल सकते कि मेरा नसीब खराब है, मेरा किस्मत खराब है। अगर ये नसीब और किस्मत खराब होता तो यहां पर सफलता जो है वो कर्म के ऊपर कभी डिपेंड करता ही नहीं। फिर तो आप बोलते कि नसीब में होगा तो सफलता मिलेगा, तो अवसरवादी मत बनिए कि आपके नसीब में जो होगा वो ठीक है। नहीं, आपको कर्म करना पड़ेगा, यानी मेहनत करना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा लोगों से, ताकि आपको सक्सेस मिल पाए। क्लास को स्टार्ट करूंगा उसके पहले बोलूंगा, क्लास नहीं चल रहा था, आज शाम को 6 बजे आप सभी के डिमांड पर जो है मैथ का पहला क्लास वो कौन सा है, पार्टनरशिप का लाजवाब क्लास आप सभी को आज मिलने वाला है शाम को 6 बजे। और जितने भी टाइमिंग आपको दिखाई दे रहे हैं, हर एक क्लास मिलेगा आपको 4 बजे, 2 बजे, रात को 10 बजे Reasoning का एक नया चैप्टर, ठीक है। सो बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नया है, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट या ऑनलाइन सेट, प्रैक्टिस सेट जो है आप सभी SUCCESS KEY98 dot net पर जाकर दे सकते हैं, या फिर आपके पास अगर फोन है तो SUCCESS KEY98 का एप्लीकेशन यानी एप्स गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। आपको हर एक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही मिल जाएगा और हर एग्जाम का 20 से 25 सेट दिया जाएगा ताकि एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, आपकी गलती क्या है। और एक बात, 349 वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानी एक साल तक जो जो एग्जाम होगा और जो जो एग्जाम आने वाला है, हर एग्जाम का सेट आपको दिया जाएगा। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 16 January के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला जो प्रश्न है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला प्रश्न है वह यह है, किस राज्य ने अपने बच्चों की शिक्षा, शिक्षा के लिए बीपीएल मतदाताओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए अम्मा वोडी योजना शुरू की है? यह अम्मा वोडी योजना है क्या, मैं आपको समझाऊंगा। पहले आप ये सुन लो कि जितने भी बीपीएल मतदाता है, ठीक है, उस राज्य में उनको इस योजना का लाभ मिल पाएगा। ये योजना क्या है कि हर एक मां को सालाना पंद्रह हजार रुपए दिया जाएगा ताकि वो अपने बच्चों का जो है वो पढ़ाई अच्छा पूरा ध्यान दे पाए, पूरा भविष्य को सुधारने के लिए। यानी सालाना पंद्रह हजार रुपए दिया जाएगा हर एक मां को ताकि वो अपने बच्चों और बच्चियों की पढ़ाई में कोई कमी ना रहने दे, और वो उन्हीं को मिल पाएगा जो बीपीएल मतदाता है, ठीक है। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, यह योजना स्टार्ट करने वाला जो राज्य सरकार है वो है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। और आंध्र प्रदेश का कैपिटल हैदराबाद है और गवर्नर वहां के है विश्वभूषण हरिचंद, और वहां के मुख्यमंत्री कौन है तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस कोर्ट ने एनसीएलएटी के आदेश पर साइरस मिस्त्री को टाटा सन्स के कार्यकारी अध्यक्ष के पद पर बने रहने पर रोक लगा दी है? आप सभी को पता है कि बहुत ज्यादा बवाल बढ़ चुका है टाटा कंपनी में, ठीक है। आप बहुत दिन से न्यूज देख पा रहे होंगे, बहुत दिन से झमेला चल रहा है, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला आया है कि टाटा सन्स का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जो है साइरस मिस्त्री जो है उनके ब-, बने रहने पर जो है वो रो-, रोक लगा दिया गया है। तो यह रोक लगाने वाला है आपका सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट के जज कौन है तो उनका नाम भी आपको याद रहना चाहिए, शरद अरविंद बोबदे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर मार्च 2020 में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय नौसेना कार्यक्रम जिसका नाम क्या है मिलन की मेजबानी करेगा? और ये करने जा रहा है आपका विशाखापट्टनम। और एक बात, क्लास अच्छा लगता है ना तो कृपया कर कर आप सभी एक लाइक जरूर करिए, कुछ पैसा लगता नहीं है, ताकि मुझे भी लगे आप सभी क्लास जो है वो पसंद कर रहे हैं, ठीक है ना। और सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट लेकर आता हूं ताकि Current Affairs में पूरे 100% विश्वास के साथ बोल सकूं, आपका एक नंबर इधर का उधर नहीं होगा। जो क्वेश्चन मैं आपको सुबह साढ़े चार बजे वाले क्लास में करवा रहा हूं, संग संग रात को साढ़े ग्यारह बजे जो है वो आपका पूरा का पूरा रिवीजन भी चल रहा है। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर ऑलरेडी रिवीजन कंप्लीट हो चुका है, इसका PDF भी दे दिया हूं। आज रात को आपका जुलाई का Current Affair का पहला दिन रिवीजन का होगा, तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला जो प्रश्न हमारे सामने, सामने था, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में क्रोएशिया के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? यानी क्रोएशिया के नए प्रेसिडेंट किसे बना दिया गया है, उनका नाम बताना है, और वो है आपके जोरान मिलानोविक, ऑप्शन नंबर आपका ए, ठीक है। और क्रोएशिया का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका जैग्रेब। और वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल करते हैं? तो वहां पर मुद्रा इस्तेमाल होता है क्रोएशियन कुना, ठीक है ना, याद रहेगा ना यहां का कैपिटल और आपका करेंसी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय मूल के व्यक्ति को हाल ही में शिकागो के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? Which Indian origin person has recently appointed as a judge of Chicago? और उनका नाम है आपका सामिया नसीम, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है ना। चलो अगला प्रश्न हमारे सामने है, सेंसस यानी भारत की जनगणना जो है 2021 का वो कब शुरू होने वाली है? और आप सभी को कल के क्लास में मैंने बताया था जो बजट है 2020 का वो कब जारी किया जाएगा, तो 1 फरवरी को आप सभी को मैंने बताया था ना। और आज मैं आपको क्या बता रहा हूं, जो भारत का जनगणना होने वाला है 2021 का, वो होने वाला है आपका 1 अप्रैल को, ठीक है। और ये पूरा जो है वो 30 सितंबर तक ये प्रक्रिया जो है वो चलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ब्रिटेन जो है वो यूरोपियन संघ छोड़ने के लिए आधिकारिक रूप से कब निर्धारित किया गया है? यानी अब जो ब्रिटेन है वो ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि वो यूरोपियन यूनियन जो है वो छोड़ देगा। पहले वो इसका मेंबर था, लेकिन अब वो जो है वो छोड़ देगा। कब? तो वो छोड़ने की जो तिथि है वो कब है? तो वो है आपका जनवरी थर्टी फर्स्ट, ऑप्शन नंबर आपका बी। और ब्रिटेन के पीएम कौन है? Boris Johnson. कैपिटल तो वो है लंदन, और वहां पर मुद्रा इस्तेमाल किया जाता है आपका पाउंड स्टर्लिंग, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आयकर विभाग ने किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में काले धन की निगरानी करने के लिए 24 घंटे नियंत्रण कक्ष शुरू किया है? आपको बताना है। और ऐसा स्टार्ट करने जा रहा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, ताकि ब्लैक मनी पर जो है, ब्लैक मनी पर रोक लगाया जा सके। इसीलिए 24 घंटे के लिए कंट्रोल रूम वहां पर खोला जा रहा है ताकि पूरी निगरानी रखी जा सके। और ऐसा करने जा रहा है कहां पर? तो नई दिल्ली में। नई दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। और वहां के जो राज्यपाल है, वहां पर राज्यपाल नहीं उपराज्यपाल होता है, तो वहां के उपराज्यपाल कौन है? तो वो है आपके अनिल बैजाल, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस किस आ, किस क्रिकेटर ने पोली उमरीगर पुरस्कार जीता है? और ये अवार्ड जीतने वाले व्यक्ति का नाम है यॉर्कर किंग वर्ल्ड के बोल सकते हो Jasprit Bumrah, option number B सभी जानते हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम आपको बताना है और उनका नाम है माइकल देवव्रत पात्रा, ऑप्शन नंबर आपका ए। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, इसरो द्वारा 17 जनवरी को किस संचार उपग्रह का प्रक्षेपण किया जाएगा? और उसका नाम है जी से थर्टी का जो है यही संचार उपकरण है जिसका प्रक्षेपण किया जाएगा आपका 17 जनवरी को इसरो के द्वारा। और इसरो के डायरेक्टर कौन है? तो सभी को पता है के सिवन। और इसरो का राजधानी, और राजधानी बोल रहा हूं मुख्यालय हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है आपका बेंगलुरु में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ओमान के सुल्तान का क्या नाम था जो हाल ही में निधन हो गया है? तो उनका नाम क्या है सभी को पता है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है उनका नाम है आपका कबूस बिन सैयद, ऑप्शन नंबर आपका ए। और अभी ओमान के बारे में बात करूं तो ओमान का कैपिटल क्या है? तो मस्कैट। ओमान का मुद्रा ओमानियन रियाल। और ओमान के अभी जो सुल्तान है उनका नाम क्या है? तो वो है आपका हैतम बिन तारिक अल सैद। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम क्या है? नया नाम कलकत्ता पोर्ट ट्रस्ट का नया नाम क्या है? तो वो है आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी। और कोलकाता के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। कैपिटल कोलकाता। और वहां के राज्यपाल कौन है? तो वो है आपके जगदीप धनखड़। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 16 जनवरी का। इसका पूरा का पूरा PDF आपको SUCCESS KEY98 डॉट इन के वेबसाइट पर मिल जाएगा, या फिर PDF का लिंक हमारे टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया गया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो डाउनलोड कर लीजिएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।